कैसे आप अपना online father name correction करेंगे, साथ में ही आपको जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आप लगा सकते हैं, प्रैक्टिकली इस काम को आप कैसे करेंगे गेट डिटेल करके, ये सारी चीज़ें मैं आपको आज के video में बताऊंगा। परिचय जान लीजिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूँ। जो यहाँ आपको बता रहा हूँ ये एक प्रैक्टिकल video है, प्रैक्टिकल जो चीज़ें होती हैं वही आपको बताऊंगा। कृपया करके इस video को कंप्लीट देख लेंगे, उसके बाद ही आप अपना father name correction की रिक्वेस्ट लगाएंगे। सबसे पहला पॉइंट ये समझ लीजिए कि जब भी आप father name correction की सोचते हैं तो वो किस बेस पे सोचते हैं। आप ऐसा इसलिए सोचते हैं क्योंकि आप अपने प्रोफाइल में जाते हैं, प्रोफाइल में जाके आपको नज़र आता है कि आपका father name गलत है, या दूसरा ऑप्शन ये होता है कि जब आप अपना क्लेम फॉर्म भर रहे हैं, क्लेम फॉर्म आपका रिजेक्ट कर दिया गया और रीज़न में रीज़न नंबर टू के अंदर लिखा है father name incorrect. तो दोस्त पहले ये समझ लीजिए, अगर father name correction आप इसलिए कर रहे हो क्योंकि क्लेम रिजेक्ट में रीज़न नंबर टू में father name correction लिखा है, तो कृपया करके मेरी बात मान लीजिए, father name correction मत कराइए। जो रीज़न नंबर टू होता है उसमें जो father name mistake की बात लिखी रहती है वो बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे ही लिख दिया जाता है, उसका कोई लॉजिक, उसका कोई सेंस नहीं होता है। आप कहेंगे सर father name हमारा एक्चुअल में गलत है, तो भी हमें क्या उसे इग्नोर करना चाहिए? देखो, अगर आप क्लेम पास करने की बात करते हैं तो आपको रीज़न नंबर वन को ही ठीक करना है, रीज़न नंबर टू को वैल्यू नहीं देनी है। लेकिन अगर आपको लगे कि हमें father name अपना करेक्शन करना है रिकॉर्ड में, तो सही तरीका यह है कि पहले आप अपने पुरानी सभी कंपनियों का पैसा ट्रांसफ़र कर लीजिए। जैसे आप व्यू में जाएंगे, सर्विस हिस्ट्री में जाएंगे, तो अगर आपने एक से ज़्यादा कंपनियों में काम किया है, दो में, तीन में, चार में, पाँच में, तो आपको सबसे पहले पुराने सभी कंपनियों को ट्रांसफ़र कर लेना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो father name correction आपको एक एक जगह, एक एक आईडी में रिक्वेस्ट लगानी पड़ेगी। मतलब एक नंबर कंपनी में भी लगानी पड़ेगी, दो नंबर में भी, तीन नंबर में भी, चार नंबर में भी, पाँच नंबर में भी, और ये पांचों रिक्वेस्ट अलग-अलग जगह से process की जाएगी, अलग-अलग pf ऑफिस इसको ओके करेगा। तो सही तरीका यह है father name correction करने का कि अगर पुरानी किसी आईडी में आपका पैसा पड़ा हुआ है तो पहले उसे ट्रांसफ़र करके न्यू आईडी में ले आइए और न्यू आईडी में लाने के बाद ही आप अपना father name correction की रिक्वेस्ट लगाइए। अगर मान लो कि हमने ये पांच कंपनियां थी, चार के पैसे ट्रांसफ़र करके पांच में ले आए, अब हम अगर पांच नंबर में रिक्वेस्ट लगाएंगे तब हमारी रिक्वेस्ट पांच नंबर से हो जाएगी और भविष्य में आने वाली कंपनी नंबर छः जो है उसमें father name सही होके आ जाएगा। समझ आ गई? अब मैं आपको प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ कि ये कैसे अप्लाई करना होता है। इसके लिए मैनेज में जाते हैं, joint declaration form में जाते हैं, आपको यहाँ पे आईडी सेलेक्ट करने को कहा जाएगा। तो मान लीजिए आपकी पांच आईडी है और आपने देखा कि आपने पुरानी कंपनियों में से ट्रांसफ़र कर लिया है, तो ऐसे में आपको वो आईडी सेलेक्ट करनी है जिस आईडी में आपके पैसे पड़े हुए हैं, जिस आईडी में से आप पैसा निकालना चाह रहे हो। या फिर अगर मान लो पैसा नहीं भी निकालना है, सिर्फ father name ठीक करना है, तो जो लेटेस्ट आईडी होगी जिसमें पैसा आपका सारा इकट्ठा होके आ रखा है उस आईडी को आपको सिलेक्ट करना है।
गेट डिटेल करना है। गेट डिटेल जब आप करेंगे तो आपके पास इस आईडी में जितनी रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो खुल जाएगी। एरर आए तो इग्नोर करना है, वापस से आपको ट्राई करना है। यहाँ जो process Kiya jaega ये तीन स्टेप्स दिखा रहा है आपको। तीन स्टेप आपके पार्ट में है, इसके आगे भी pf ऑफिस के अंदर process Kiya जाता है। जैसे इसमें तीन पार्टियां हैं, पहले आप हैं, दूसरी आपकी कंपनी है और तीसरा pf ऑफिस है। तो जो pf ऑफिस है ये मेन पार्टी है। जब pf ऑफिस आपके रिक्वेस्ट को अप्रूव करेगा तभी आपकी करेक्शन होगी। कंपनी अगर अप्रूव करेगी, चाहे कंपनी रिजेक्ट करेगी, तो इसमें आप कंपनी से बात कर सकते हैं, लेकिन pf ऑफिस का जो डिसीजन होगा वो फाइनल होगा। तो आप ये समझ के चलिए कि जो pf ऑफिस रिकॉर्ड update करता है, इसके लिए इन्होंने एक एसओपी जारी की है। एसओपी का मतलब होता है कि हम किन डॉक्यूमेंट्स के बेस पे किसी व्यक्ति का करेक्शन करेंगे। इस एसओपी के अंदर में हमें बताया गया है कि जो आपकी करेक्शन होती है वो किस डॉक्यूमेंट के आधार पे की जाती है। पहले हमारा जो एसओपी जारी किया गया था ये अगस्त 2023 में किया गया था। जो पुराना एसओपी है वो 23 अगस्त को जारी किया गया था। इस एसओपी के अंदर काफ़ी सारी कमियां थी, फिर इसको रिवाइज करके एक नया एसओपी बनाया गया। जब नया एसओपी बनाया गया तो इसमें डॉक्यूमेंट्स को और बेहतर तरीके से बताया गया। इसकी डेट आप देखेंगे 26 मार्च 2024। तो 26 मार्च के बाद जितने भी रिक्वेस्ट आएंगी, जितने भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो इस एसओपी के हिसाब से लगेंगे। इसमें हम लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट पे जाते हैं। खास father name की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दिखाया हुआ है कि father name correction करने के लिए आपको किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। तो यहाँ अगर आप देखेंगे तो पेरेंट्स नेम कह रहा है, पेरेंट्स नेम में ये मदर नेम को भी लिया जा रहा है, साथ में ही रिलेशनशिप को भी लिया जा रहा है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, ये डॉक्यूमेंट समझना कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट के बेस पे आपका father name ठीक होगा। अब समझिएगा ये कि father name correction में दो चीज़ें हैं। अगर आपके father name की स्पेलिंग में सिर्फ दो अक्षर, मान लीजिए जैसे मान लो राम है, आर ए एम राम, ठीक है, आर ए एम राम, तो ये क्या हो गया, ये तीन अक्षर हो गए। अब इनमें से अगर आपको ऐसा लगे कि हम आर ए एम राम की जगह जो है रमेश करना चाहते हैं, तो आपने क्या किया, ई एस एच आगे लगा दिया। मतलब क्या हो गया, इसमें दो अक्षर से ज़्यादा अगर बदलाव हो रहा है तो आपका मेजर करेक्शन माना जाएगा। और जब मेजर करेक्शन माना जाता है तो आपको इन 11 में से कितने डॉक्यूमेंट देने हैं, तीन डॉक्यूमेंट देने हैं। अगर दो अक्षर से ज़्यादा हो रहा है तो आपको 11 में से तीन डॉक्यूमेंट देने हैं। इनमें से सारे डॉक्यूमेंट आपके होंगे, आप अपने डॉक्यूमेंट लगाएंगे। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है, जैसे आपका पासपोर्ट जहां father name इकट्ठा हो। देखो समझिएगा, मैं प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट आपका आधार कार्ड है, फिर आपका पैन कार्ड है, ये दो, दो डॉक्यूमेंट हो गए। उसके बाद आपका टेंथ का सर्टिफिकेट है, उसके बाद आपका पासपोर्ट है, पासपोर्ट सबका नहीं होता है, उसके बाद आपका ड्राइविंग लाइसेंस है। तो ये जो डॉक्यूमेंट्स है ना, आप ये सारे डॉक्यूमेंट देखो, इनमें father name हर जगह सेम होना चाहिए।
आपके पास यहाँ जो लिस्ट दी हुई है इसमें आधार कार्ड भी है, पैन कार्ड भी है, ड्राइविंग लाइसेंस भी है, टेंथ का सर्टिफिकेट भी है, इसके साथ में मनरेगा की photo ID, birth certificate, pension card, ration card, सारे डॉक्यूमेंट्स आपको दिए हुए हैं। ठीक है, इतना समझ गए आप। आपको इन डॉक्यूमेंट्स को पीडीएफ में बनाना है। पीडीएफ में कैसे बनाएंगे? मान लो कि आपके पास अपना आधार कार्ड है, आधार कार्ड आपने प्रिंट आउट ले लिया, प्रिंट आउट लेके एक फोटोकॉपी के तौर पे वो कन्वर्ट हो गया। इस पे आप क्या करेंगे, फोटोकॉपी ले ली, उस पर अपना ये ऑटोग्राफ कर दो, सिग्नेचर कर दो। ठीक है, सिग्नेचर आपने कर दिया। अब आपको इस पीडीएफ को अपलोड करना है। कहाँ अपलोड करना है वो मैं दिखा रहा हूँ। तीन डॉक्यूमेंट बनेंगे, आधार कार्ड, पैन कार्ड, और मान लो आप टेंथ का लगा रहे हो तो टेंथ का लगाओ, पासपोर्ट लगा रहे हो तो पासपोर्ट लगाओ। अब एक चीज़ और बता रहा हूँ, प्रैक्टिकली समझिएगा। मान लो कि आपके टेंथ के डॉक्यूमेंट में father name की स्पेलिंग कुछ और है, लेकिन आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड और पासपोर्ट पे एक जैसी है, तो जो तीन डॉक्यूमेंट आपको सही लग रहे हैं उन तीन डॉक्यूमेंट्स को आप दे के अपना father name correction करा लीजिए। टेंथ का जो सर्टिफिकेट होता है उसमें कोई मॉडिफिकेशन कराना बहुत मुश्किल होता है, तो टेंथ के डॉक्यूमेंट को आप जो है मॉडिफाई कराने का मत सोचिएगा। अगर आपको मॉडिफिकेशन करानी हो तो आधार कार्ड या पैन कार्ड में मॉडिफिकेशन करना संभव है on the basis of tenth document या फिर पासपोर्ट। ठीक है, थ्योरी समझ में आ गई। अब प्रैक्टिकल करके देखते हैं। प्रैक्टिकल में हमने गेट डिटेल कर ली थी। यहाँ पे ये कह रहा है मैरिटल स्टेटस, नेशनैलिटी update करने के लिए कोई डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए। और इसमें हम नीचे चलेंगे, नीचे चल के हमें दो सेगमेंट दिखा रहा है। सबसे पहला दिखा रहा है update पर्सनल डिटेल और दूसरा दिखा रहा है update सर्विस डिटेल। तो अगर father name correction कर रहे हैं तो आपको पर्सनल डिटेल करेक्शन करनी है। तो पर्सनल डिटेल करेक्शन में आप देखेंगे father name, mother name, relationship, marital status, nationality दिखा रहा है और ऊपर आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ दिखा रहा है। father name पे हम आएंगे, हम पेंसिल का टच करेंगे। मान लीजिए हमने यहाँ पे क्या कर दिया, हमने अपना father name मॉडिफाई कर दिया। ठीक है, उसके बाद हमें आगे ये खाली नज़र आ रहा है, खाली नहीं होना चाहिए, हम यहाँ पे भर देते हैं इंडियन, अपना भरना है हमें, हमने इंडियन भर दिया। उसके बाद हम नीचे आ गए, हमने I agree कर दिया, प्रोसीड कर दिया। प्रोसीड करने के बाद हमें यहाँ पे कह रहा है कि भाई अब आपको तीन डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। तीन डॉक्यूमेंट्स में देखिए ये जो एसओपी है इसके हिसाब से अभी हमारे पास जो नए डॉक्यूमेंट्स आए हैं ये लिस्ट आई है। ठीक है, लेकिन ये जो अभी हमारी जो वेबसाइट पे दिए हुए डॉक्यूमेंट्स हैं हो सकता है कि इनमें आपको वो चीज़ ना दिखे। तो आपको करना क्या है, जैसे मान लो यहाँ पे आधार कार्ड नहीं दिया हुआ और आपको वहाँ कहा गया है आधार कार्ड आप दे सकते हो, आप अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाओ, चूज़ फाइल करो और अपना आधार कार्ड का पीडीएफ सेलेक्ट करके यहाँ अपलोड कर दो। ठीक है, दूसरे डॉक्यूमेंट पे आए आप, दूसरे डॉक्यूमेंट पे मान लीजिए आपको पैन कार्ड लगाना है तो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे, अपना पैन कार्ड देखेंगे। अगर पैन कार्ड भी अभी तक यहाँ नहीं है, हो सकता है जब आप आगे भविष्य में video देखें यहाँ पैन कार्ड का ऑप्शन आ जाए, तब पैन कार्ड सेलेक्ट कर लेना, वरना आप क्या करेंगे अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, मान लो आज के टाइम पे ही आपको अप्लाई करना है, अदर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट करके यहाँ पे पीडीएफ कर लीजिए। थर्ड डॉक्यूमेंट जो है आप फिर और कोई डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं, उसके बाद अपलोड कर देंगे।
अपलोड करने के बाद ये रिक्वेस्ट चली जाएगी कंपनी के पास, कंपनी ओके कर देगी, फिर जाएगी pf ऑफिस के पास। टाइम कितना लगेगा? देखो कंपनी में आप चाहो तो एक दिन में बोल के करवा लो। आपने जैसे ही रिक्वेस्ट भेजी एम्प्लॉयर के पास चली गई, एम्प्लॉयर उसे एक मिनट में भी कर सकता है। अगर उसके पास ई साइन की सुविधा है तो वो एक मिनट के अंदर ही कर सकता है, ठीक है। बात रही pf ऑफिस की, तो, तो pf ऑफिस ने समय बताया है कि अगर माइनर चेंज होगा, माइनर चेंज मतलब दो अक्षर से अगर कम होंगे तो हम सात दिन के अंदर अंदर कर देंगे, और अगर दो अक्षर से ज़्यादा होंगे तो हमें चाहिए समय पंद्रह दिन का। अभी ये पंद्रह दिन का समय कामकाजी दिन है, छुट्टियों वाले दिन शनिवार रविवार इसमें काउंट नहीं किए जाएंगे। तो इस तरह से आपका father name correction आप ऑनलाइन लगाते हैं। महत्वपूर्ण बातें हमने क्या समझी है? सबसे महत्वपूर्ण बात ये समझी है कि father name correction जो है करना ज़रूरी नहीं है। अगर आप रिजेक्शन होने की वजह से father name correction कर रहे हैं, वो जो सेकंड ऑप्शन आता है रिजेक्शन का, वो इंपॉर्टेंट नहीं होता है। दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आप कोई रिक्वेस्ट लगा रहे हैं, इसमें तीन डॉक्यूमेंट आपको लगाने पड़ सकते हैं। वो तीन डॉक्यूमेंट आपको इस लिस्ट के हिसाब से देखना है, इस लिस्ट में जो बताया गया है उसके हिसाब से अप्लाई करना है। तीसरा इंपॉर्टेंट है कि कंपनी के पास से अप्रूवल होना चाहिए, और चौथा इंपॉर्टेंट है कि जब कंपनी अप्रूवल कर देगी तो अल्टीमेट पावर pf ऑफिस की है, pf ऑफिस ही इस डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा। आप पीडीएफ बना लीजिए डॉक्यूमेंट्स की, अपने ऑटोग्राफ दे दीजिए और अपलोड कर दीजिए। ऐसा नहीं करना कि हमें joint declaration form भर के अटैच करना है, joint declaration form नहीं भरना है, हमें सिर्फ अटैचमेंट सिर्फ अपने डॉक्यूमेंट्स की करनी है। इस तरह से मैंने आपको कंप्लीट process बता दिया है। आशा करूंगा ये video आपको काम की लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगे तो कमेंट में बताइए कितने नंबर देंगे दस में से। साथ में ही अगर आपको पर्सनल कंसल्टेशन चाहिए हो तो मैं PF Consultant हूँ, मैं आपको एडवाइजरी भी देता हूँ। अगर फॉर्म फिल करवाना हो फॉर्म भी फिल करवा सकते हैं। साथ में ही अगर आपको मुझसे काम सीखना हो pf ESI consultant का या फिर pf विड्रॉल का, तो आप मेरा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। अदर कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। मैं मिलता हूं आपसे अगली video में। बहुत बहुत धन्यवाद।